Hello everyone, welcome to my channel S S study with Neha. जैसा कि हम topic स्टार्ट कर चुके थे alphabetical series और उसमें हम चार टाइप के क्वेश्चंस कर चुके थे। आज हम टाइप नंबर फाइव कंप्लीट करेंगे। सो, स्टार्ट करते हैं हम अपना टाइप नंबर फाइव और देखते हैं उसमें किस तरीके की ट्रिक्स और कॉन्सेप्ट्स को पूरे अच्छे से जानेंगे और क्वेश्चंस को बहुत जल्दी से हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये देखेंगे। सो, स्टार्ट करते हैं। सो, हमारा टाइप नंबर फाइव है ये। हमें क्या बोला गया है क्वेश्चन में, if first half and second half both are written in reverse order respectively, then which letter will be sixth to the left of tenth from the right end. इसका मतलब है कि पहले हाफ alphabets को रिवर्स करना है, देन बचे हुए हाफ alphabets को रिवर्स करना है, जिस तरीके से मैंने सीक्वेंस में किया हुआ है। पहले जो फर्स्ट 13 नंबर है हमने उनको हाफ किया, तो फर्स्ट 13 नंबर होता है ए से लेकर एम तक, हमने उनको रिवर्स कर दिया। देन फर्दर ऑन एन से लेकर जेड तक को भी हमने रिवर्स कर दिया, ठीक है। तो सीक्वेंस बनेगी कुछ इस तरीके से। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा क्या है कि then which letter will be sixth to the left to the tenth from the right end. पहले तो हमें वही करना है जो हम जनरली सारे क्वेश्चंस में करते थे। क्या करना है कि दोनों अगर अलग अलग पोजीशन है, यहाँ पर लेफ्ट है यहाँ पर राइट है, देखो यहाँ पर लेफ्ट है और यहाँ पर राइट है, तो इन दोनों को हमें पहले करना है ऐड, ठीक है, क्योंकि दोनों डिफरेंट है। अब ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा six plus ten is equals to sixteen, right. अब ये कौन सी जगह से होगा सिक्सटीन नंबर, ये होगा हमारा राइट एंड से, क्योंकि लास्ट में हमारा राइट है, ठीक है, तो from right end. Okay, now अब ध्यान से देखो, ये है हमारा राइट एंड से सिक्सटींथ, यानी रिवर्स, समझे मेरी बात को, रिवर्स राइट एंड से सिक्सटीन। अब राइट एंड से सिक्सटीन है तो, तो ध्यान से देखो, पहले थर्टीन नंबर की ये वाली सीक्वेंस कंप्लीट हो जाएगी सिक्सटीन को, है ना, मान रहे हो ना। सिक्सटीन नंबर जब हम इधर से स्टार्ट करेंगे तो थर्टीन नंबर तो क्रॉस कर जाएगा, फिर इधर से थ्री नंबर तक आएगा, है ना, इधर से थर्ड नंबर तक। मेरी एक बात ध्यान से देखो, जब भी थर्टीन से बड़ी वैल्यू हो तो पहले डायरेक्टली माइनस कर देनी है एक सीक्वेंस को, ठीक है। अब हम राइट हैंड साइड से स्टार्ट करें तो एक सीक्वेंस को हटा दो और फिर थर्टीन माइनस करने के बाद कितने नंबर बचे उसको हम नेक्स्ट सीक्वेंस में काउंट करेंगे। अभी हमें राइट से चलना है तो पहले ये थर्टीन नंबर तो हो जाएंगे माइनस, तो सिक्सटीन माइनस थर्टीन हो जाएगा थ्री। अब ये थ्री होगा यहां से, तो थ्री ए से जब हम स्टार्ट करते हैं तो क्या आता है, ए आ, आता है सी, है ना। ये हो जाएगा हमारा स्टार्टिंग पॉइंट से इसका आंसर, ठीक है, राइट हैंड साइड से जब हम करेंगे। आई होप समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आया तो हम फर्दर और करेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी इसी से रिलेटेड देख लेते हैं एक बार।
अगर हमारा आंसर, सिर्फ मैं आंसर की बात कर रही हूँ, देखो बाकी चीजों पे मत जाना, यहाँ पे 16 आने की जगह यहाँ पे आ जाता हमारा आंसर 19 फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, राइट हैंड से आ जाता हमारा आंसर 19। तो हम क्या करते, इसके लिए हम यही करते, यहाँ पर कर देते इसको 16, पहले तो 19 माइनस 13, क्योंकि राइट हैंड से 13 तो हमें माइनस करने ही थे। उसके बाद क्या बचेगा हमारा 6। अब ए से सिक्स इजोटिक के फॉर्म में देख लेंगे हम, क्योंकि ए से जब हम इधर मूव ऑन करेंगे, भले ही हम जा राइट से लेफ्ट रहे हैं, लेकिन सीक्वेंस हमारी बिल्कुल नॉर्मल वाली है, जो हमारी नॉर्मल सीक्वेंस होती है ए से लेकर जेड तक। तो यहाँ ए से लेकर एम तक तो नॉर्मल है ना, जब हम राइट हैंड साइड से जा रहे हैं। तो सिक्स नंबर पे ए से इजोटिक के फॉर्म में देखेंगे, इजोटिक की हेल्प से देखेंगे तो आंसर आएगा हमारा एफ, राइट। आई होप समझ में आ गया होगा। और करते हैं एक दो एग्जाम्पल्स। अब देखो इसी सीक्वेंस में अगर हमें दे दिया जाए कि आंसर, सिर्फ मैं क्वेश्चंस नहीं बता रही हूँ, अब सिर्फ डायरेक्टली शॉर्टकट से आंसर करके देखते हैं। हमें दे दिया जाए आंसर, मान लो हमारा आर ट्वेंटी वन आ जाए जैसे कि लास्ट, ठीक है, करेक्ट करके, वो नॉर्मल हम काफी बार कर चुके हैं, इसलिए उसको बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है कि दोनों पोजीशन सेम है डिफरेंट है, ऐड करेंगे सब्ट्रैक्ट करेंगे, वो सब कर लेना। मैंने डायरेक्ट बताया हमारा आर से नाइन ट्वेंटी वन आया है, तो हमें क्या करना होगा, डायरेक्टली क्या करेंगे, ट्वेंटी वन में से minus three thirteen, sorry minus thirteen कर देंगे, फिर क्या आंसर बचेगा हमारा, बचेगा एट। अब इसको डायरेक्टली इधर से काउंट कर लेंगे, ये तो ए से जो एट नंबर पे आता होगा वो हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि हो जाएगा हमारा एच, ठीक है। अब अगर हमें दे रखा है आंसर, मान लो हमारा निकला है लेफ्ट से नाइनटीन, ठीक है, आंसर निकला है लेफ्ट से नाइनटीन। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखो एक चीज मैंने बोली है कि अगर थर्टीन से बड़ा नंबर है तो सबसे पहले एक सीक्वेंस, हाफ सीक्वेंस को माइनस कर दो, यानी माइनस थर्टीन तो हमें इसमें भी करना ही है। माइनस थर्टीन इसमें हमने कर दिया तो हमारा आंसर आया सिक्स, ठीक है। अब ये कहां से है सिक्स, ध्यान से देखो मेरी बात, ये सिक्स है अब हमारा जेड से, क्योंकि अब हम लेफ्ट साइड से मूव कर रहे हैं, यानी कि जेड से है, यानी हमारी Alphabet में ये एंडिंग पॉइंट से है, लेकिन हमें आंसर हमेशा कहां से देना होता है, फ्रॉम ए, ठीक है। तो ये तो हमारा है फ्रॉम जेड से, राइट, क्योंकि इधर से मूव करेंगे, देखो लेफ्ट हैंड साइड से मूव करना है, तो पहले थर्टीन नंबर ये वाली सीक्वेंस हमारी माइनस हो गई है। अब यहां से मूव करेंगे सिक्स नंबर तक, अब उल्टा गिनने थोड़ी बैठेंगे, यहाँ तो सिक्स से आप काउंट कर लोगे, आ जाए अगर थर्टीन, मतलब थर्टीन से कम लगा लो, आ जाए हमारा सेवन एट या फिर नाइन टेन तक, तो गिनने थोड़ी बैठोगे जेड वाई एक्स ऐसे करके, बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। तो डायरेक्टली करेंगे। अब ये फ्रॉम जेड से निकला है, अब हमें क्या करना है, जब ऐसा केस दे रखा हो ना हमें उठाकर सिर्फ हमें जब हमें ए से सीक्वेंस निकालना है तो 27 माइनस जो आंसर आया उसको माइनस कर देंगे, और जो भी हमारा होगा वो हमारा अल्फाबेटिकल नंबर होगा। 21 पे होता है वी। आई होप समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो फिर से करते हैं हम इसी से रिलेटेड एक और। जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल हमें दे रखा है कि हमारा आंसर निकला है L is equals to twenty three, ठीक है। अब ये भी 13 से बड़ा है, राइट, ये भी 13 से बड़ा है, तो क्या करेंगे हम, पहले कर देंगे 23 माइनस 13, एक सीक्वेंस को हटा देंगे। अब बचा हमारे पास 10। अब ये 10 होगा Z से मूव करते हुए, ये है फ्रॉम Z, ठीक है। अब हमें निकालना कहाँ से, निकालना हमें है फ्रॉम A से। फ्रॉम A से निकालना है तो क्या करना है हमें, 27 माइनस 10 जो कि हमारा आ जाएगा 17, और 17 का होता है आंसर Q, ठीक है। 17 Alphabet कौन सा होता है हमारा, Q। अब इसी से रिलेटेड हम और करते हैं जिससे कि हमारा ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल एकदम स्ट्रांग हो जाए। देखो अब हमें यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, ध्यान रखिएगा प्लीज, ये क्वेश्चन नहीं है, ये हमारा क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद जो मेन आंसर आया है वो बताया है मैंने। Main answer in the sense, पहले जो वो नॉर्मल कैलकुलेशन हम करते हैं कि सेम है तो हमें ऐड करना है, डिफरेंट है तो सब्ट्रैक्ट करना है पोजीशन का नंबर, और फिर जो लास्ट में जो पोजीशन दी गई है उसके हिसाब से वो उस साइड से नंबर होगा, ठीक है। ये वो वाला आंसर है। उसके बाद कैसे सॉल्व करना है इस सीक्वेंस में वो मैं बताती हूँ, ठीक है। अब हमारा लेफ्ट हैंड साइड से आया है 5, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड से 5 आया है, तो ये हमारा फिर पहली सीक्वेंस में ही आ जाएगा, है ना। और रिवर्स डायरेक्शन से है तो लेफ्ट से, लेकिन एम से नंबर रिवर्स है ना, तो मैंने आपको रिवर्स के लिए बताया था कि जितने सीक्वेंस में नंबर हो उससे एक ज्यादा में से माइनस कर देना है, है ना, यही बताया था। अब हमारी इस वाली सीक्वेंस में कितने नंबर है, इसी सीक्वेंस की बात करनी है ना, हमें लेना तो ए से ही है ना नंबर, है ना, सारे आंसर हमें ए से देने होते हैं, ये चीज प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। तो ए से नंबर देना, तो इस सीक्वेंस में कितने नंबर है, नंबर है हमारे 13, एक ज्यादा करके 14 माइनस 5 कर देंगे, जो हमारा आंसर आया हुआ है 5, और जो निकलेगा हमारा वही हमारा लास्ट आंसर होगा, दैट इज 9। और 9 पे कौन सा Alphabet होता है, आई, ठीक है, 9 पे होता है आई, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करते हैं, लेफ्ट पे 9 है, क्या 13 से कम है ये? यस, 13 से कम है। और लेफ्ट हैंड साइड से यानी रिवर्स में ही alphabetical series है यहाँ पे, तो हमें ये एक्यूरेटली फ्रॉम ए से निकालना होगा, तो 14 माइनस 9 कर देंगे और हमारा आंसर आएगा 5, और ये 5 जो होगा Alphabet नंबर ई हमारा आंसर हो जाएगा, राइट। अब देख दे रखा है राइट हैंड साइड से फिफ्थ, राइट हैंड साइड से फिफ्थ, प्लीज मेरी चीज ध्यान से दीजिएगा, राइट हैंड साइड से फिफ्थ। और एक और चीज, वहां पर हमें क्वेश्चन पेपर में ऐसे सीक्वेंस बनाकर नहीं देगा, जो स्टेटमेंट मैंने आपको फर्स्ट जब topic स्टार्ट किया था, आज topic नंबर 5, टाइप नंबर 5, तब जो सीक्वेंस लिखी थी वहां पर वो सीक्वेंस लिखी जाएगी कि फर्स्ट हाफ रिवर्स है, देन नेक्स्ट हाफ रिवर्स है, ठीक है। तो समझ जाना ये वाली सीक्वेंस है। अब राइट से फिफ्थ आया, यानी राइट से फिफ्थ, कुछ नहीं करना है, मेरी एक बात ध्यान रखो, एन से पहले कितने नंबर होते हैं, 13, भाई वो तो ऐड करने ही है। अब फिफ्थ नंबर पे जाना है, है ना, अब फिफ्थ नंबर पे जाना है, तो 13 प्लस 5 कर देंगे, जो हमारा आंसर आएगा 18, दैट इज आंसर। 18 पे होता है आर, ये हमारा हो जाएगा आंसर। आई होप समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो नेक्स्ट में देख लेते हैं। राइट हैंड साइड से 9, यानी यहां से नौवां नंबर, एन से पहले बताना ए से है ना हमें, तो एन से पहले एम तक, ए से एम तक तो नंबर आ चुके हैं ना। अब इससे पहले, अब यहाँ से देखना है हमें, ठीक है। यहाँ से कौन सा Alphabet आएगा, फिर Alphabet आएगा अब हमारा 13 प्लस। अब एक चीज और, अब आप लोग ये सोच रहे होंगे जब हम सब्ट्रैक्ट कर रहे थे तो हम एक ज्यादा करके कर रहे थे, और जब हम ऐड कर रहे हैं तो अब हम देखो, जब भी कोई चीज हमें रिवर्स डायरेक्शन से मूव करनी होती है तो हमें एक ज्यादा करके ही उसमें से माइनस करना होता है, ठीक है। और जब हम अब, अब तो सिंपली ये सीक्वेंस तो 13 है ना, यहाँ तक तो 13 ही नंबर है, आगे तो इसके 13 ही होंगे ना, तो एक ज्यादा करके ऐड क्यों करेंगे, ठीक है। देखो 13 प्लस 9 करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 22, दैट इज वी, राइट। एक बार आप लोगों का अगर ये डाउट हो, मे बी मैं अपनी तरफ से मानकर चल रही हूँ, क्योंकि जनरली जब ये चीजें हम समझते हैं तो हमारे मन में डाउट आता है कि एक प्लस करके हम क्यों ऐड करते हैं। मैं वो आपको लाइट स्लाइडली थोड़ा बता देती हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमें Alphabet ये दिए होते हैं, ठीक है, सी डी ई, ठीक है, ये होती है सीक्वेंस। हमारा डी का नंबर कौन सा है, राइट हैंड साइड से बताना प्लीज। डी से हमारा राइट हैंड साइड का नंबर है 2, तो ठीक है, राइट हैंड साइड से हमारा नंबर है 2। अब अगर हमें इसे आगे से बताना तो इसका नंबर क्या आएगा, देखो इसका नंबर आएगा 4, राइट है ना। अब तो ये छोटी सीक्वेंस है तो हम बहुत इजीली बता देते हैं कि इसका नंबर है 4, लेकिन जब हमें बैक इसको मूव करवाना तो इसको क्या हम 5 माइनस 2 करेंगे तो क्या 4 आ रहा है? नहीं ना, Alphabet series में हमारे पास नंबर है 5, लेकिन जब हम एक ऐड करके 6 माइनस 2 करेंगे तो हमारा इसका आगे से नंबर आता है 4, है ना। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कह रही हूँ। इसीलिए हम जब भी रिवर्स डायरेक्शन से हमें कोई नंबर दे रखा है और उसे हमें बताना हो ए से, तो हम एक सीरीज में जितने नंबर होते हैं उससे एक ज्यादा करके ऐड करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमने एक ज्यादा कर सॉरी एक ज्यादा करके उसमें से जो नंबर हमारा रिवर्स से आया उसको सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जब हमने ऐड किया है, यहाँ पर हमने इन 13 नंबर को ऐड किया है डायरेक्टली, इसमें कोई एक ज्यादा करके ऐड करने की जरूरत नहीं थी, सो हमने इसको डायरेक्टली ऐड किया है। आई होप आप सभी को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब करते हैं टाइप नंबर 6 जो कि है मिडवे का, ठीक है। क्वेश्चन में हमसे पूछा जाएगा which letter is exactly midway between the fourth from left end and eighteenth from left end, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से, फोर्थ फ्रॉम लेफ्ट एंड कौन सा लेटर होता है हमारा, फोर्थ फ्रॉम लेफ्ट एंड होता है हमारे पास डी, ठीक है। और बोला गया है eighteenth from left end that is R, ठीक है। इन दोनों के बीच वाला नंबर कौन सा होता है, ठीक है, इन दोनों का बीच वाला नंबर कौन सा होता है। तो कुछ नहीं करना है हमें, सिंपली दोनों के पोजीशंस को ऐड करके, जैसे कि 4 प्लस 18 डिवाइड बाय कर देना है 2, जो नंबर आएगा 11 उस पे जो भी Alphabet लाई करेगा वो हमारा होगा आंसर, जैसे कि के, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा। लेकिन इस क्वेश्चन की एक टर्म्स एंड कंडीशन है, ध्यान रखिएगा, जैसे कि बाकी चीजों में देते हैं ना कि टर्म्स एंड कंडीशन भी दे, उसी तरीके से यहाँ पर क्या टर्म्स एंड कंडीशन है कि दोनों जो पोजीशंस दी गई है वो दोनों सेम जगह से होनी चाहिए, या तो लेफ्ट हैंड से या राइट हैंड से। अगर दोनों अलग अलग है तो पहले दूसरी वाली पोजीशंस को वहीं से बना लेना है जहां पे, ठीक है। एक और क्वेश्चन करते हैं हम। अगर हमें दे रखा है, जैसे मान लो लेफ्ट हैंड से, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे दे दे हमें थर्टींथ, ठीक है, थर्टींथ, और यहाँ पर हमें दे दे सेवनटीन्थ, क्या दे दे यहाँ पे सेवनटीन्थ, ठीक है। तो क्या आएगा आंसर? आंसर आ जाएगा फिर हमारा, इसको हटा देना, आंसर हो जाएगा thirteen plus seventeen by two, ठीक है, thirteen plus seventeen by two, तो ये यहाँ पे हो जाएगा thirteen plus seventeen is thirty by two, ठीक है। थर्टी बाई टू करने के बाद ये हो जाएगा यहाँ पे फिफ्टीन, और फिफ्टीन पे कौन सा लेटर लाई करता है? ओ, हमारा ओ हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब इसी पे और क्वेश्चन करके देखते हैं। क्वेश्चन में दिया गया है which letter is exactly midway between the fifth from right end and fifteenth from right end. तो क्या करना है, सिंपली वही five plus fifteen by two that is twenty by two that is R से टेन, ठीक है। अब ये कहाँ से, फ्रॉम राइट एंड है ना, राइट एंड से ये। अब हमें निकालना तो ए से, तो क्या कर देंगे twenty seven minus ten that is seventeen, और आंसर हो जाएगा हमारा क्यू। आई होप समझ में आ गया होगा। अब एक और करते हैं जब पोजीशंस हम हमें दोनों डिफरेंट दे रखी हो। देखो जब पोजीशन हमें डिफरेंट दे रखी हो तो क्या करना है, अब यहाँ पे second, second from left end and fifth from right end, तो क्या करना है, दोनों पोजीशंस को सेम में रखना है। या तो हम लेफ्ट को राइट में चेंज कर दें या राइट को लेफ्ट में चेंज कर दें। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आप राइट लेफ्ट को राइट में चेंज करेंगे तो हमें लास्ट में आंसर राइट में मिलेगा, फिर उसको हमें लेफ्ट से चेंज करना पड़ेगा। तो हमारा सही क्या पड़ेगा, हम राइट को लेफ्ट में करते थे ना, तो हमें दो दो बार चेंजेस नहीं करने पड़ेंगे, ठीक है। तो एक तो है लेफ्ट से सेकंड, राइट से फिफ्थ, इसको जब हम लेफ्ट से बनाएंगे तो बनाएंगे ट्वेंटी सेवन माइनस फाइव, तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा ट्वेंटी टू फ्रॉम लेफ्ट, ठीक है। अब दो नंबर है हमारे पास, twenty two plus two by two, ये हो जाएगा हमारा twenty four by two that is twelve, है ना। हमारा आंसर क्या हो जाएगा ट्वेल्व, और ये कौन सा लेटर करता है एल, है ना। आंसर आ गया हमारा। अब इसी तरीके के आई होप आप क्वेश्चंस कर लेंगे। अब देखो जब हमें क्वेश्चन दिया गया ये कि third from left end and sixteenth from left end, अब इसका आंसर कुछ थोड़ा सा हमारे लिए कॉम्प्लिकेटेड आएगा। जैसे कि जब हम करेंगे three plus sixteen by two, तो ये हमारा कुछ आंसर बनेगा नाइनटीन बाय टू, जो कि एक्यूरेटली नंबर नहीं आया है। तो ऐसी कंडीशन में क्या करना है, ऐसी कंडीशन में इसमें एक माइनस करके, है ना, माइनस वन ऊपर न्यूमरेटर में और प्लस वन करके कर देंगे और दो नंबर निकालेंगे जो कि निकलेगा हमारा नाइन यानी आई और यहाँ पे टेन यानी जे। ये दो इसके आंसर होंगे ऐसे केस में, ठीक है। आई होप अब आपको ध्यान रहेगा। एक और क्वेश्चन करते हैं हम इसके ऊपर और फिर इस topic को यहीं पर एंड करते हैं। अब देखो ऐसी सिचुएशन में भी हमें अगर दोनों पोजीशन डिफरेंट दे रखी है और हमसे पूछ लिया जाए कि क्या आंसर है, तो क्या करना है, पहले इसको चेंज कर देंगे हम लेफ्ट से, ठीक है। जब 27 माइनस 4 करेंगे तो लेफ्ट से आ जाएगा ये हमारे पास आंसर 23 फ्रॉम लेफ्ट, ठीक है। अब हमारे पास दो, दो वैल्यूज है, लेफ्ट से 4 और लेफ्ट से 23। अब जब इनको करेंगे हम सॉल्व तो 23 प्लस 4 बाय 2, तो ये हमारा आ जाएगा 27 बाय 3, ठीक है, सॉरी 27 बाय 2 है ना, 27 बाय 2। इसमें एक ऐड करके एक सब्ट्रैक्ट करके 26 बाय 2, 28 बाय 2, क्या आंसर आएगा, ये आ जाएगा 13 और ये आ जाएगा हमारा यहाँ पे 14। ये नंबर होता है एन, ये नंबर होता है हमारे पास एम। आई होप आप सभी को अब समझ में आ गया होगा कि मैंने आपको क्या बताया है। आज के दो topic करे हैं हमने, मिडवे और किया है हमने टाइप नंबर 5, जिसमें कि हमारी रिवर्स थी, हाफ सीरीज रिवर्स थी और अगली हाफ भी alphabetical series जो थी रिवर्स, ठीक है। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। सो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फर्दर मोर ऐसे ही कॉन्सेप्ट देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन करके पूछ लीजिएगा, अदरवाइज मुझे डीएम कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पे। Thank you so much.